जो लोग योगी को समझ रहे थे फ्लावर, बाबा ने बता दिया वो है असली फायर। लखनऊ में बैठकर कर दिया खेल, जब keshav maurya दिल्ली के लगा रहे थे चक्कर, तभी लखनऊ में योगी आदित्यनाथ के एक फोन से पलट गया पूरा खेल। उत्तर प्रदेश में बाबा ने बता दिया है कि आखिर योगी आदित्यनाथ ही क्यों मुख्यमंत्री के तौर पर स्थापित रहेंगे और अगर उन्हें किसी ने छेड़ने का काम किया तो बाबा उन्हें छोड़ेंगे नहीं। जी हां, खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है और यह बड़ी खबर है कि यूपी में एक नहीं दो दो इस्तीफे अगले चौबीस घंटे के भीतर हो सकते हैं। ये दो नाम कौन से हैं, कौन आखिर इस्तीफा देने वाला है वो हम आपको बताएं, लेकिन उससे पहले समझ लीजिए आखिर उत्तर प्रदेश में इस वक्त हो क्या रहा है, आखिर इस वक्त उत्तर प्रदेश में कैसे सियासी उबाल अपने चरम पर पहुंच गया है। इसके पीछे की वो घटना है जब उत्तर प्रदेश में बीजेपी की हार के बाद मंथन हुआ, कमेटियों का गठन किया गया और जब उसका रिजल्ट निकलकर सामने आया तो मंच से, जिस मंच से योगी आदित्यनाथ संबोधित कर रहे थे उसी पर keshav maurya भी मौजूद थे। Keshav Prasad Maurya उत्तर प्रदेश के सीएम से पहले बोलने आए और उन्होंने कहा कि सरकार से बड़ा संगठन है। उत्तर प्रदेश के सीएम के सामने उन्होंने एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि तीन बार यह शब्द कहा कि यह समझ लेना चाहिए कि सरकार से बड़ा संगठन है, यानी वो किस और इशारा कर रहे थे। और इसके बाद जैसे ही योगी आदित्यनाथ ने माइक उठाया, उन्होंने साफ कर दिया कि उत्तर प्रदेश में हम हारे हैं, वो उसके पीछे का कारण अति आत्मविश्वास था। यानी कि दोनों के बयानों में कहीं ना कहीं एक सामंजस्य और एक जैसी स्थिति नजर नहीं आई। लेकिन इसके बाद शुरू होता है दिल्ली दरबार में मंथन का दौर। Keshav Prasad Maurya दिल्ली पहुंचते हैं, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jpnadda से मुलाकात करते हैं और उसके चंद घंटों बाद ही दिल्ली में बीजेपी के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी भी पहुंच जाते हैं। jpnadda से बंद कमरे में करीब दोनों की मुलाकात होती है। उस मुलाकात के बाद खबर है कि उत्तर प्रदेश के संगठन में बड़ी सर्जरी होने वाली है। अब यह सर्जरी किस तरीके की होगी समझ लीजिए। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ को कोई हिला नहीं सकता, यह क्लियर है। भारतीय जनता पार्टी अच्छे से जानती है कि अगर बाबा को छेड़ेंगे तो अगले आने वाले चुनाव के नतीजे भी भारतीय जनता पार्टी के उलट हो सकते हैं और बीजेपी के उत्तर प्रदेश में मटिया पलीत हो सकती है। इसे ही देखते हुए अब संगठन में सर्जिकल की तैयारी है और खबर है कि अब भारतीय जनता पार्टी में दो इस्तीफे होने जा रहे हैं। पहला keshav prasad maurya। जी हां, keshav prasad maurya अब उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम के पद से इस्तीफा दे सकते हैं और वो संगठन में भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष के तौर पर कमान संभाल सकते हैं। इसके पीछे का बड़ा कारण यह है कि ओबीसी और एससी वोट बैंक में उनकी बड़ी पकड़ मानी जाती है और उत्तर प्रदेश में इस बार जब चुनाव के नतीजे निकलकर सामने आए तो उसमें यह देखा गया कि कहीं ना कहीं सामान्य वर्ग का वोट बैंक तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ इंटैक्ट रहा, लेकिन जो ओबीसी और एससी का वोट बैंक मायावती से खिसक कर भारतीय जनता पार्टी की तरफ आ रहा था वो सब एकजुट होकर समाजवादी पार्टी की तरफ चला गया। मोटा मोटा करीब ये सत्तर प्रतिशत का नुकसान होता हुआ नजर आया वोट प्रतिशत में, जिसका खामियाजा भी बीजेपी को भुगतना पड़ा। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी संगठन में बड़ा बदलाव कर Keshav Prasad Maurya को बीजेपी Uttar Pradesh का अध्यक्ष बना सकती है और Keshav Prasad Maurya के जरिए से एक बार फिर से कहीं ना कहीं बाकी जातियों को साधने का प्रयास हो सकता है। अब भूपेंद्र चौधरी वो दूसरे शख्स है जिनका इस्तीफा हो सकता है। उसके पीछे का बड़ा कारण यह है कि खुद उनका कार्यकाल भी समाप्त हो रहा है। दूसरी तरफ Uttar Pradesh में लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जो नतीजे हासिल हुए हैं उसके पीछे भूपेंद्र चौधरी जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफे की पेशकश कर सकते हैं। तो अगले 24 घंटे में यूपी में ये दो बड़े इस्तीफे हो सकते हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ किस तरीके से काम कर रहे हैं और योगी के साथ अगर किसी ने खिलवाड़ किया तो बाबा उनका किस तरीके का इलाज करेंगे? कमेंट कर जरूर बताएं।